नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कुछ हफ्ते पहले मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था Option Chain Indicator से संबंधित, और यहाँ पे मैंने आपको वायदा किया था कि आपके जो भी सवाल इस वीडियो के अंदर कवर नहीं हुए या आपके जो भी सवाल हैं, आपको कुछ शंकाएं हैं, आप मुझसे कमेंट्स के द्वारा या सोशल मीडिया प्रोफाइल्स के द्वारा पूछ सकते हैं। तो आपके जो भी सवाल थे दोस्तों, जो सबसे ज़्यादा पूछे गए सवाल हैं, उनकी मैंने एक सूची बनाई है। पांच सवाल जो सबसे ज़्यादा पूछे गए उनकी एक सूची मैंने आपके सामने अब मैं आपको शेयर कर रहा हूं। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम इन पांच सवालों के जवाब जानेंगे। इसके अलावा कुछ और सवाल भी थे जिनकी चर्चा हम इन पांच सवालों के बाद करेंगे। उनको ज़्यादा दर्शकों ने पूछा नहीं, लेकिन काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। तो दोस्तों, आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी आपकी शंकाएं हैं Option Chain Indicator से संबंधित, उन सब का निवारण आज के इस वीडियो में हो जाएगा और मुझे उम्मीद है कि आपको बिल्कुल क्लैरिटी मिल जाएगी। दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहला और महत्वपूर्ण सवाल जो कि काफ़ी लोगों ने पूछा कि Option Chain Indicator के पीछे का लॉजिक क्या है। तो दोस्तों, ब्रीफली मैंने अपने पिछले वीडियो के अंदर Option Chain Indicator का जो लॉजिक है वो आपके साथ शेयर किया था, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। दोस्तों, यहाँ पे मैंने जैसे आपको बताया था कि जो एटीएम कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, तो वहाँ पे मैं तीन कॉन्ट्रैक्ट्स को कंसिडर करता हूँ इस पर्टिकुलर इंडिकेटर में, एटीएम और नियर एटीएम। मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट एटीएम है, एक उसके ऊपर और एक उसके नीचे। अब यहाँ पे कुछ दर्शकों ने पूछा कि भाई मान लीजिए इस समय मार्केट जो है तेरह हज़ार दो सौ अट्ठावन पे है, जैसा कि आप देख सकते हैं जो क्लोजिंग थी मार्केट की तेरह हज़ार दो सौ अट्ठावन पे थी, तो यहाँ पे एटीएम कॉन्ट्रैक्ट कौन सा है? तो दोस्तों देखिए, ये बहुत टेक्निकल सी चीज़ है, लेकिन जो मेरी डेफिनेशन है या जो डेफिनेशन जिसका मैं इस्तेमाल करता हूँ, यहाँ पे मैथ्स के अंदर एक राउंडिंग ऑफ हमने स्कूल में सीखी थी। अगर मान लीजिए मार्केट तेरह हज़ार दो सौ अट्ठावन पे है, तो यहाँ पे मेरी डेफिनेशन के हिसाब से जो एटीएम कॉन्ट्रैक्ट है वो तेरह हज़ार दो सौ पचास है। तो यहाँ पे मैं कॉल साइड के ऊपर जो एटीएम कॉन्ट्रैक्ट है वो तेरह हज़ार दो सौ पचास और नियर एटीएम कॉन्ट्रैक्ट्स हो जाएंगे तेरह हज़ार दो सौ और तेरह हज़ार तीन सौ। तो ये मेरे तीन कॉन्ट्रैक्ट हो गए जिसके अंदर एटीएम कॉन्ट्रैक्ट तेरह हज़ार दो सौ पचास है और नियर एटीएम कॉन्ट्रैक्ट्स तेरह हज़ार दो सौ और तेरह हज़ार तीन सौ हैं। तो ये जो तीन कॉन्ट्रैक्ट्स हैं ये कॉल साइड पे और पुट साइड पे दोनों पे इनकी डेफिनेशन सेम रहेगी। अब मान लीजिए मार्केट जो है यहाँ पे तेरह हज़ार मान लीजिए इस समय दो सौ अस्सी के ऊपर है, तो यहाँ पे दोस्तों राउंडिंग ऑफ के हिसाब से जो एटीएम कॉन्ट्रैक्ट अब बन जाएगा मेरी डेफिनेशन के हिसाब से वो तेरह हज़ार तीन सौ बन जाएगा। तो यहाँ पे तेरह हज़ार तीन सौ मेरे हिसाब से एटीएम कॉन्ट्रैक्ट होगा और नियर एटीएम कॉन्ट्रैक्ट होंगे तेरह हज़ार दो सौ पचास और तेरह हज़ार तीन सौ पचास। तो वहाँ पे कुछ दर्शकों को कन्फ्यूजन था कि यहाँ पे आप आउट ऑफ मनी या इन द मनी के अंदर वो कंफ्यूज थे कि यहाँ पे आप ये वाला कॉन्ट्रैक्ट लेंगे तेरह हज़ार तीन सौ वाला या दो सौ पचास वाला। तो उम्मीद है कि आपको क्लैरिटी मिल गई होगी कि जो राउंडिंग ऑफ का प्रिंसिपल है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब बात करते हैं लॉजिक की। दोस्तों लॉजिक जो है हमेशा यही कहता है कि हमें ऑप्शन राइटर्स की तरह यहाँ पे सोचना है, और ऑप्शन राइटर्स जो हैं दोस्तों आप देखेंगे कि उनकी सबसे ज़्यादा एक्टिविटी जो है वो एटीएम या नियर एटीएम कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर होती है। अब जैसे हमने अभी जो थोड़ी देर पहले डेफिनेशन जिसकी चर्चा की तो उसके हिसाब से तेरह हज़ार दो सौ, दो सौ पचास और तेरह हज़ार तीन सौ जो हैं वो एटीएम और नियर एटीएम कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पुट साइड के ऊपर यहीं पे सबसे ज़्यादा एक्टिविटी आपको दिन के दौरान देखी गई थी। अभी तो मार्केट क्लोज है इसलिए आपको यहाँ पे शायद उसका एक्चुअल इम्पैक्ट ना पता लगे, लेकिन आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हम ऑप्शन राइटर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं, तो कुछ दर्शकों ने ये भी पूछा कि भाई यहाँ पे आपने तेरह हज़ार एक सौ क्यों नहीं कंसिडर किया या तेरह हज़ार क्यों नहीं कंसिडर किया, वहाँ भी जो है अच्छी खासी एक्टिविटी है, या कॉल साइड पे तेरह हज़ार पाँच सौ पे आप देख सकते हैं अच्छी खासी एक्टिविटी है। भाई देखिए क्या होता है कि जो हमारे लॉजिक हैं, जो हमारे प्रिंसिपल हैं, अगर आप इस चैनल के साथ जुड़े हुए हैं काफ़ी समय से, तो यहाँ पे जो ये ओ टी एम कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, ओ टी एम या फार ओ टी एम कॉन्ट्रैक्ट्स जो होते हैं, वो उनका इस्तेमाल जो है वो हेजिंग के लिए किया जाता है। इसकी चर्चा हम बहुत बार पहले भी कर चुके हैं। तो जो दर्शक ये सवाल पूछ रहे हैं वो शायद इस चैनल के साथ या तो नए जुड़े हैं या उन्हें हमारे पहले वाले वीडियोस नहीं देखे, जिसकी वजह से उनको ये लॉजिक समझने में दिक्कत आ रही है। लेकिन हम यहाँ पे जो है ऑप्शन राइटर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं और ऑप्शन राइटर्स इस समय क्या कर रहे हैं वो आप साफ तौर पे देख पाएंगे कि एटीएम या नियर एटीएम कॉन्ट्रैक्ट्स के ऊपर उनको किस लिए ज़्यादा फ़ायदा होता है। अब मैं उस डिस्कशन में नहीं जाऊंगा, उसका जवाब पहले वाले वीडियोस के अंदर ऑलरेडी दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हमें इंट्राडे, एसटीबीटी या बीटीएसटी उसके हिसाब से सोचना है कि मार्केट किस तरीके से मूव करेगी, तो एटीएम या नियर एटीएम जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उनके ऊपर क्या एक्टिविटी हो रही है, कौन सी साइड पे कौन कंट्रोल कर रहा है मार्केट को, वही मार्केट की दिशा को निर्धारित करता है, वही मार्केट की दिशा को तय करता है। तो ये अब तक आप समझ चुके होंगे। अगर आप ओसीआई इंडिकेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको अब तक ये मालूम हो गया होगा कि लॉजिक जो है वो लॉजिक हमारी पास्ट लर्निंग्स के ऊपर आधारित है। और यहाँ पे दोस्तों मल्टीपल स्ट्रेटजीज़ होती हैं, मैंने ऑप्शन चेन की कई स्ट्रेटजीज़ आपके साथ शेयर की हुई हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि ये जो स्ट्रेटजी है ये उनसे बहुत ज़्यादा सुपीरियर है या वो स्ट्रेटजीज़ काम नहीं करती।
यहाँ पे आप अलग अलग स्ट्रेटजीज़ को टेस्ट करिए और जो स्ट्रेटजी आपको बहुत ज़्यादा रिलायबल लगे, हाईली एक्यूरेट लगे, केवल उसी का इस्तेमाल करें। यहाँ पे मेरा जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि जो ऑप्शन चेन जो कि किसी आम ट्रेडर या निवेशक के लिए समझनी ऑलमोस्ट असंभव है, वहाँ पे किस तरीके से मैं आपको उसको एक सिंपल तरीके से एक इंडिकेटर की सहायता से आपको जो है उसके बारे में बता सकूं। तो यही मेरा यहाँ पे ऑब्जेक्टिव है। तो दोस्तों यहाँ पे जो एटीएम कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उसके अंदर हम अलग-अलग जो पैरामीटर्स होते हैं उनकी रेलेवेंस के बारे में पहले भी चर्चा कर चुके हैं। तो यहाँ पे हमें ये देखना है कि जो एटीएम और नियर एटीएम कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वहाँ पे इस समय मार्केट को कौन कंट्रोल कर रहा है। तो यहाँ पे जो बेसिक लॉजिक है वो उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा, लेकिन इसी लॉजिक को समझने के लिए जो अगला सवाल है वो भी आपको जो है जानना ज़रूरी है। तो दोस्तों यहाँ पे जो लॉजिक है वो बिल्कुल सिंपल है कि एटीएम नियर एटीएम कॉन्ट्रैक्ट किस लिए, वो भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि वहाँ पे इंट्राडे के दौरान आप देखेंगे एक तो मैक्सिमम एक्टिविटी होती है और वो एक्टिविटी जो है वो आपकी ऑप्शन राइटर्स की होती है, और यहाँ पे जो भी उस एटीएम या नियर एटीएम कॉन्ट्रैक्ट के नज़दीक जो है स्ट्रांग होता है, जिसकी स्ट्रेंथ दिखती है, मैं आपको पहले बता चुका हूँ ओसीआई इंडिकेटर जो है वो स्ट्रेंथ और वीकनेस बताता है। जो भी स्ट्रांग होता है वो आरओसी होता है, रेट ऑफ चेंज होता है। स्ट्रांग का मतलब कि अगर आरओसी इंक्रीज हो रहा है, ओसीआई स्कोर इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब जो आपके पुट राइटर्स हैं वो स्ट्रांग होते जा रहे हैं। अगर आरओसी डिक्रीज हो रहा है इसका मतलब कॉल राइटर स्ट्रांग होते जा रहे हैं। तो इन सब की चर्चा हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं, लेकिन बेसिक लॉजिक आपको यहाँ पे समझ आ गया होगा। अब दोस्तों यहाँ पे चलते हैं सवाल नंबर दो के ऊपर। दूसरा सवाल है कि what are different variables used and their respective weightage, आपने कितनी वेटेज उनकी कंसिडर की है। दोस्तों ये जो है ये मार्केट सिचुएशन के ऊपर आधारित होता है, लेकिन वेरिएबल्स जो हैं वो सेम रहते हैं। तो यहाँ पे इस समय मैं चार वेरिएबल्स का इस्तेमाल कर रहा हूँ। सी ओ आई बाय वॉल्यूम, ये आपको मालूम ही है कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण वेरिएबल है, क्योंकि इससे पता लगता है कि बड़े प्लेयर्स कहाँ पे एक्टिव हैं। दोस्तों दूसरा जो वेरिएबल होता है वो हमारा इंप्लाइड वॉलेटिलिटी का होता है। तीसरा जो हमारा वेरिएबल होता है वो प्रीमियम डीके है, कि किस तरफ डीके ज़्यादा हो रहा है या किस तरफ डीके जो है कम है। आप दोनों तरीकों से यहाँ पे उसको देख सकते हैं, उसका कंक्लूजन सेम ही रहता है। और दोस्तों चौथा जो हमारा वेरिएबल होता है वो होता है open interest compare to previous day.
प्रीवियस डे किस लिए? क्योंकि दिन के दौरान सीओआई जो है वहाँ पे अगर पोजीशंस क्लोज हो रही हैं, सीओआई हो सकता है आपको पॉजिटिव दिखे। एक समय सीओआई आठ लाख पॉजिटिव है, लेकिन जब आप उसको एक घंटे बाद देख रहे हैं तो चार लाख पॉजिटिव है। तो अगर आपने पूरे दिन के दौरान उसको अगर ट्रैक नहीं किया तो वहाँ पे आपका कंक्लूजन होगा कि यहाँ पे जो है पोजीशंस बिल्ड की जा रही हैं। लेकिन अगर आपने मॉर्निंग में देखा वो आठ लाख पॉजिटिव था, अब चार लाख पॉजिटिव है, इसका मतलब वहाँ पे पोजीशंस क्लोज की जा रही हैं। इसलिए कोई भी डेटा पॉइंट जब आप देखते हैं तो उसको कंक्लूड करने का तरीका अलग-अलग लोगों का अलग-अलग होता है, लेकिन लॉजिक जो है आपको लॉजिक समझना ज़रूरी है। इसलिए हम ओआई देखते हैं कंपेयर टू प्रीवियस डे, मतलब पिछले दिन की क्लोजिंग के मुकाबले इस समय ओआई के अंदर क्या चेंज है। इससे हमें नेट बेसिस के ऊपर पता चलता है कि आपका जो पोजीशंस हैं उनकी क्या स्टेटस है, मतलब वो इंक्रीज हो रही हैं, डिक्रीज हो रही हैं। तो ये चार पैरामीटर्स हैं हमारे इस समय जो वेटेज है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये वेटेज परसों भी रहेगी या वेडनेसडे को भी रहेगी, इस समय जो वेटेज है मार्केट की परिस्थिति के हिसाब से, और ये वेटेज के अलग-अलग परमुटेशन कॉम्बिनेशन मैं टेस्ट करता रहता हूँ कि कौन सा परमुटेशन कॉम्बिनेशन कितना ज़्यादा रिलायबल है। तो यहाँ पे दोस्तों कई बार किसी के अंदर वेटेज इंक्रीज करने से, जैसे मैंने अभी पिछले हफ्ते अपडेट भी किया था कि मैंने आईवी की वेटेज इंक्रीज कर दी, आईवी की वेटेज इंक्रीज करने के बाद उस दिन हमने देखा कि हम वहाँ पे गलत ट्रेड लेने से बच गए, क्योंकि वहाँ पे मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। तो यहाँ पे जो इस समय मेरी वेटेज है वो सी ओ आई बाय वॉल्यूम की जो वेटेज है वो थर्टी परसेंट है, ये इस समय की वेटेज है। और आईवी की जो मेरी वेटेज है इस समय वो ट्वेंटी फाइव परसेंट है। और प्रीमियम डीके की जो इस समय मेरी वेटेज है दोस्तों वो थर्टी परसेंट है। और जो O I compare to yesterday इसकी जो वेटेज है वो टेन परसेंट है। तो ये मेरी इस समय जो है फिफ्टीन परसेंट, सॉरी टेन परसेंट नहीं फिफ्टीन परसेंट है। तो ये जो हैं ये मेरी इस समय जो अलग-अलग वेटेजेस हैं और इनके अंदर मैं परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के हिसाब से उसके अंदर टेस्ट करता रहता हूँ कि कौन सा कॉम्बिनेशन ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देता है। तो दोस्तों ये जो हैं ये वेटेजेस इस समय की हैं। और अब आप पूछेंगे जो कि आपका एक अगला सवाल भी यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है कि how the score is calculated. तो दोस्तों यहाँ पे देखिए अब तक हमने जाना कि हम एटीएम और नियर जो है एटीएम कॉन्ट्रैक्ट्स उनको इस्तेमाल करते हैं, कौन से वेरिएबल्स हैं उनको भी मैंने आपको बता दिया, उनकी क्या वेटेज है वो भी मैंने आपको बता दी। तो वहाँ पे क्या होता है कि कॉल साइड के ऊपर आपका एक स्कोर जो है कैलकुलेट होता है। अब आप किस वेरिएबल को कितनी वेटेज दे रहे हैं उसको आपको नॉर्मलाइज करना होता है। नॉर्मलाइज कैसे किया जाता है ये आप ऑनलाइन जाके पढ़ सकते हैं कि किसी भी डेटा पॉइंट, क्योंकि एक डेटा पॉइंट हो सकता है हाई हो, एक लो हो, आईवी मान लीजिए सिंगल डिजिट में हो या डबल में हो, लेकिन प्रीमियम डीके हो सकता है थ्री डिजिट में हो। तो ये सब जो है वहाँ पे हमें डेटा को नॉर्मलाइज करना आना चाहिए। डेटा कैसे नॉर्मलाइज किया जाता है ये बेसिक मैथ्स है, ये आप सीख सकते हैं। तो वहाँ पे डेटा को नॉर्मलाइज करने के बाद वेटेज के हिसाब से जो है एक स्कोर कैलकुलेट किया जाता है। मान लीजिए इस समय कॉल साइड का स्कोर जो है वो सौ है, पुट साइड का स्कोर जो है वो इस समय मान लीजिए 91 है। तो यहाँ पे 100 माइनस नाइन्टी वन कॉल का स्कोर माइनस किया जाता है पुट के स्कोर से, तो इस समय हमारा स्कोर है प्लस नाइन। अगर मान लीजिए पुट साइड का स्कोर हमारा जो है एक हाइपोथेटिकली 80 है और कॉल साइड का स्कोर हमारा हाइपोथेटिकली 50 है, तो यहाँ पे जो आपका स्कोर बनेगा वो आपका स्कोर बनेगा माइनस थर्टी। इसका मतलब यहाँ पे जो आपका स्कोर अगर पॉजिटिव, इसलिए मैं आपको वहाँ पे कहता हूँ कि प्लस पॉजिटिव अगर ये स्कोर इंक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब वहाँ पे पुट राइटर्स जो हैं वो एक्टिव हैं, और अगर नेगेटिव है तो इसका मतलब कॉल राइटर्स वहाँ पे एक्टिव हैं। अब दोस्तों आप कहेंगे कि भाई ये स्कोर यहाँ 91 तो कम है, 100 ज़्यादा है, तो इसका मतलब कॉल राइटर्स एक्टिव हैं, स्कोर पॉजिटिव आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे इसका जो कारण है वो ये कि सी ओ आई बाय वॉल्यूम जो है वहाँ पे लोअर स्कोर जो है वो हाई वेटेज रखता है, मतलब लोअर स्कोर, क्योंकि अगर ये स्कोर लो है इसका मतलब बड़े प्लेयर्स यहाँ पे एक्टिव हैं, ये स्कोर ज़्यादा है इसका मतलब यहाँ पे छोटे प्लेयर्स एक्टिव हैं। तो आपको सभी लॉजिक समझने पड़ेंगे। तो आ, कोई भी मतलब ऐसा सिंपल थंब रूल नहीं होता, आपको उसके पीछे के लॉजिक को समझना ज़रूरी है। तो दोस्तों इस तरीके से जो एटीएम नियर एटीएम कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उनके अलग-अलग वेरिएबल हैं, उनकी वेटेज है, उसको नॉर्मलाइज करके एक स्कोर अराइव किया जाता है और उस स्कोर के बेसिस के ऊपर फाइंड आउट किया जाता है कि इन चार वेरिएबल्स जिनको हम कंसिडर कर रहे हैं उसके बेसिस पे हमें क्या लगता है या ओसीआई इंडिकेटर हमें क्या बता रहा है कि कौन यहाँ पे एक्टिव है या कौन इस समय मार्केट को ड्राइव कर रहा है। यहाँ पे मैं फिर आपको क्लैरिफाई करना चाहूँगा, स्टैंड अलोन बेसिस के ऊपर प्लस नाइन स्कोर का कोई भी रेलेवेंस नहीं है। हमें रेट ऑफ चेंज देखना है। अगर ये प्लस नाइन से प्लस सेवन हो गया, प्लस फाइव हो गया, तो इसका मतलब स्कोर डिक्रीज हो रहा है। स्कोर डिक्रीज हो रहा है इसका मतलब यहाँ पे कॉल राइटर्स जो है वो स्ट्रेंथ गेन कर रहे हैं। अगर स्कोर इंक्रीज हो रहा है तो वहाँ पे पुट राइटर्स जो हैं वो स्ट्रेंथ गेन कर रहे हैं। तो हमेशा पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो आरओसी के ऊपर आधारित है, ना कि स्कोर की एब्सोल्यूट वैल्यू के ऊपर। ये चीज़ मैं बहुत बार क्लैरिफाई कर चुका हूँ। तो दोस्तों ये था हमारा तीसरा सवाल, उम्मीद है कि इसका जवाब भी आपको मिल गया होगा। अब दोस्तों यहाँ पे चौथा सवाल जो कि एक्चुअली सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल जो है वो चौथा ही है। यहाँ पे आप यकीन नहीं करेंगे, मुझे एक हज़ार से ज़्यादा ईमेल मिली। हो सकता है उनमें से कुछ फेक भी हो, कुछ लोगों ने मल्टीपल आईडीज़ से भेजी हो, लेकिन यहाँ पे मुझे बोला गया कि आप अपना Option Chain Indicator का जो कोड है हमारे साथ शेयर करिए लर्निंग पर्पस के लिए। और काफ़ी मेल जो है इमोशनल ब्लैकमेल, कुछ थ्रेटनिंग टाइप भी थी, तो यहाँ पे साम दाम दंड भेद सभी तरीके अपना के जो है मेल्स की गई और मुझे कहा गया कि अपना कोड आप शेयर करिए। तो दोस्तों इसका एक सिंपल सा बहुत जो जवाब है वो शायद कानों को मधुर ना लगे, और उसका सिंपल सा जवाब है जी नहीं, कोड मैं शेयर नहीं करूँगा। अगर आपने सारे वीडियोस देखे हैं इस चैनल के ऊपर आपको समझ में आ गया होगा। इनफैक्ट जो दर्शक मेरे साथ 2015-16 से जुड़े हुए हैं तो उन्होंने मुझे बताया या उन्होंने भी एक सिमिलर टाइप का सेटअप बनाया और उनका और मेरा स्कोर जो है काफ़ी ज़्यादा मैच करता है। तो लॉजिक जो है मैंने शेयर कर दिया, कैसे किया है वो भी पहले बता दिया है। तो यहाँ पे इसका एक सिंपल सा जवाब है जो कि कानों को शायद सुनने में अच्छा ना लगता हो कि जो लर्निंग पर्पस के लिए भी मतलब वो एक इमोशनल ब्लैकमेल है। तो इसका सिंपल सा जवाब है जी नहीं, वो शेयर नहीं किया जाएगा। ये मेरी मेहनत है, आप अपनी मेहनत करिए, सारे वीडियो देखिए, आपको बिल्कुल कोई ज़रूरत ही नहीं है किसी इंडिकेटर की, आप खुद ये इंडिकेटर बना सकते हैं, लेकिन वहाँ पे समय जो है लगाना पड़ेगा आपको सीखने में। अगर आप सीखने में समय नहीं लगा सकते और आपको पका पकाया माल चाहिए अपने फ़ायदे के लिए, और उसमें से हज़ार में से मुझे पक्का पता है बहुत सारी मेल्स जो हैं वो कमर्शियल इंटरेस्ट के लिए हैं, तो इसलिए आ, किसी के साथ कोड नहीं शेयर किया जाएगा, इसलिए आप मेल करके अपना और मेरा समय जो है व्यर्थ ना करें। दोस्तों उसके बाद पांचवा सवाल है कि what are the reasons for its high reliability and accuracy. दोस्तों देखिए, कोई भी सेटअप सिस्टम या जो भी हमारा इंडिकेटर होता है वो एक्यूरेट किस तरीके से बनता है। देखिए पहली जो सबसे पहला कारण है जो मुझे लगता है, अब मेरा कारण गलत भी हो सकता है तो मैं उसके लिए पहले ही एडवांस में क्षमा चाहूँगा, लेकिन जो मुझे लगता है कि हाई एक्यूरेसी या रिलायबिलिटी का जो एक सबसे महत्वपूर्ण कारण है वो ऑप्शन चेन अपने आप में है। ऑप्शन चेन जो है वो एक लीडिंग इंडिकेटर माना जाता है। Option chain लीडिंग इंडिकेटर है तो हमें पहले ही वो संकेत दे देता है। वहाँ पे जो बड़े प्लेयर्स हैं अपनी पोजीशंस पहले ही जो है एडजस्ट करना शुरू कर देते हैं कि वहाँ पे मार्केट की दिशा कहाँ तक जा सकती है। हमने पहले भी देखा, अगर आपको हिस्टोरिकल डेटा की एक्सेस है तो आपको मालूम होगा कि वहाँ पे हमें पहले ही इंडिकेटर एक सिग्नल दे देता है कि यहाँ से मार्केट जो है रिवर्स हो सकती है, या यहाँ पे मार्केट ओवरबॉट जोन में है, यहाँ पे मार्केट ओवरसोल्ड जोन में है। आपने देखा होगा जब मार्केट ओवरबॉट जोन में चली जाती है, जब स्कोर प्लस पच्चीस या प्लस तीस के ऊपर हो जाता है, वहाँ पे मार्केट के अंदर ज़्यादा हमें मूवमेंट देखने को नहीं मिलती। वहाँ आप देखेंगे कि ओवरबॉट या ओवरसोल्ड जोन के अंदर नॉर्मली मार्केट हार्डली 10-20 या मैक्सिमम 30 पॉइंट्स के अंदर घूमती रहती है, लेकिन उसके बाद जब रिवर्सल होता है तो वहाँ पे एक बड़ा मूव आ जाता है। तो ये सब बैक टेस्टिंग आप खुद जाके कर सकते हैं। दोस्तों इसका दूसरा जो कारण है वो ये कि हम यहाँ पे जो मार्केट को ड्राइव कर रहा है हम उसके हिसाब से सोच रहे हैं। अगर हम मान लीजिए यहाँ पे बायर्स के हिसाब से सोचना शुरू कर दें, ऑप्शन बायर्स के हिसाब से, तो हमारा पूरा एनालिसिस गलत हो जाएगा। हमने यहाँ पे बेसिक जो लॉजिक है हमारा, वो लॉजिक जो है टचवुड या जिसको कह लीजिए कि हम साथ में मिलके लर्न कर रहे हैं, तो हमने ये जो लॉजिक अराइव किया है मिलके, ये जो लॉजिक है ये हमारा बिल्कुल जो अलाइंड है मार्केट के साथ कि यहाँ पे कौन मार्केट को ड्राइव कर रहा है। मैं हमेशा से पहले दिन से, जब से हम ऑप्शन चेन की चर्चा इस चैनल पे कर रहे हैं, मैं पहले दिन से आपको बताता रहा हूँ कि हमें ऑप्शन राइटर्स के हिसाब से सोचना पड़ेगा। अब दोस्तों यहाँ पे एक तीसरा कारण जो मुझे लगता है कि अभी रिसेंटली आपने देखा कि जो मार्जिन की रिक्वायरमेंट्स हैं वो चेंज हो गई। अब मार्जिन की रिक्वायरमेंट्स चेंज होने के बाद कुछ लोगों ने मुझे लिखा कि अब यहाँ पे जो है क्या ये इंडिकेटर काम करेगा? भाई ये और अच्छे से काम करेगा। उसके पीछे कारण ये है कि अभी जो है रॉबिनहुड इन्वेस्टर्स जो हैं वो ऑप्शन राइटर्स बने हुए थे, मतलब कोई भी जिसको कह लीजिए टॉम डिक एंड हैरी जो है वो ऑप्शन राइटर बना हुआ था। खास तौर पे कोरोना के बाद एकदम जो बाढ़ सी आ गई थी ऑप्शन राइटर्स की मार्केट में। तो अब जो है अच्छा हुआ क्योंकि अब यहाँ पे मार्जिन की रिक्वायरमेंट इंक्रीज होगी। मैं ये नहीं कह रहा ये सब जो है रॉबिन हुड्स या जो भी टॉम डिक एंड हैरीज हैं ये सब मार्केट से बाहर हो गए हैं, ये अपना पैसा गवाए बिना यहाँ से जाएंगे नहीं, तो ऐसा नहीं, ये लोग अभी भी हैं, लेकिन इनकी अब संख्या काफ़ी ज़्यादा कम हो गई है। तो यहाँ पे अब बड़े प्लेयर्स जो है मार्केट को ड्राइव करेंगे और जो ये रॉबिन हुड्स हैं या काफ़ी जो छोटे निवेशक हैं वो ऑप्शन बाइंग की तरफ शिफ्ट करेंगे। तो हमारे पूरे इंडिकेटर का जो कॉन्सेप्ट है वो ऑप्शन राइटिंग पे आधारित है, हम ऑप्शन राइटर के हिसाब से सोच रहे हैं। तो अगर हम ऑप्शन राइटर के हिसाब से सोच रहे हैं जो कि एक बड़ा प्लेयर है, वो अपना नुकसान क्यों होने देगा? अगर वो अपना नुकसान नहीं होने देगा तो ऑब्वियसली हमारा लॉजिक यहाँ पे सही बैठेगा, जो कि इस पर्टिकुलर इंडिकेटर का लॉजिक है। इस इंडिकेटर के पीछे का जो लॉजिक है वो यहाँ पे सही और ज़्यादा सही बैठेगा। तो आपने देखा होगा कि वहाँ पे हमारी रिलायबिलिटी जो है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। इनफैक्ट आपने एस टी बी टी या बी टी एस टी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा होगा कि रिलायबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है। लास्ट 45 मिनट्स में अगर स्कोर डिक्रीज़ हो रहा है तो मार्केट जो है वो कंटिन्यू करती है, ट्रेंड को अगले दिन कंटिन्यू करती है हमें वहाँ पे वीकनेस देखने को मिलती है। अगर स्कोर इंक्रीज हो रहा होता है तो वहाँ पे ट्रेंड जो है स्ट्रेंथ दिखाई देती है अगले दिन हमें। लास्ट 45 मिनट्स की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे केवल थर्सडे का जो डेटा है, एक्सपायरी का डेटा है, वो हम इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये मैंने आपको ऑलरेडी अपडेट कर दिया। लेकिन अगर आप एस टी बी टी या बी टी एस टी कर रहे हैं तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि लास्ट 45 मिनट्स में कौन अपनी पोजीशन इंक्रीज कर रहा है या अपनी एग्जिस्टिंग पोजीशन क्लोज कर रहा है। अगर कॉल राइटर्स अपनी पोजीशन क्लोज कर रहे हैं, इसका मतलब कल जो है मार्केट जो है उसके अंदर स्ट्रेंथ रह सकती है। तो उसकी रिलायबिलिटी आप देख चुके हैं, मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, ये एक इंडिकेटर है, आप खुद जाके बैक टेस्ट कर सकते हैं कि कब स्कोर कितना था, अगले दिन मार्केट में क्या हुआ। तो दोस्तों यहाँ पे मुझे उम्मीद है कि आपका जो ये सवाल है उसके जो प्रमुख कारण है कि हाई रिलायबिलिटी या एक्यूरेसी क्यों है, वो मैंने आपके साथ शेयर करने की कोशिश करी लॉजिक के साथ। अगर कोई पॉइंट आपको लगता है तो आप भी शेयर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर लॉजिक ठीक है तो सब चीज़ें जो हैं वो ठीक रहती हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि जो बड़े प्लेयर्स हैं उनको धोखा नहीं हो सकता, कभी-कभी उनको धोखा भी हो जाता है। तो दोस्तों लेकिन यहाँ पे स्टॉक मार्केट में ना कोई सेटअप सिस्टम, कोई भी इंडिकेटर 100% एक्यूरेट नहीं होता। वहाँ पे रिलायबिलिटी, विनिंग रेट हमें देखना ज़रूरी होता है। तो विनिंग रेट मैं उसके ऊपर कोई कंक्लूजन नहीं दे रहा, ये सवाल आपके द्वारा मुझसे पूछा गया था तो मैं इसका अपने हिसाब से जवाब दे रहा हूँ, पर यहाँ पे आप विनिंग रेट जो है वो खुद यहाँ पे निकाल सकते हैं। पिछला डेटा भी अवेलेबल है, हिस्टोरिकल डेटा, आप उसके हिसाब से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अब दोस्तों इसके अलावा दो तीन और सवाल थे जिनको ज़्यादा लाइक्स या जो ज़्यादा तो नहीं पूछे गए, लेकिन मेरे हिसाब से वो महत्वपूर्ण है। पहला ये सवाल था कि हम इसका इस्तेमाल इंट्राडे बी टी एस टी या एस टी बी टी में तो कर सकते हैं, लेकिन क्या हम इसका इस्तेमाल स्विंग ट्रेडिंग में कर सकते हैं? तो दोस्तों इसका जवाब है नहीं। आप इसका इस्तेमाल मेरे हिसाब से, मेरी जो बैक टेस्टिंग है उसके हिसाब से स्विंग ट्रेडिंग के लिए नहीं कर सकते। Intraday S T B T, B T S T के लिए आप कर सकते हैं, लेकिन स्विंग ट्रेडिंग के लिए मोस्टली ऑप्शन चेन का इस्तेमाल हेजिंग के लिए किया जाता है। यहाँ पे इंट्राडे के खिलाड़ी खेलते हैं इसके अंदर, तो ऑप्शन राइटिंग की जाती है, तो ऑब्वियसली हम उसका इस्तेमाल कर रहे हैं उस लॉजिक का, लेकिन स्विंग ट्रेडिंग के लिए आंसर नो है। एक और सवाल मुझसे पूछा गया, तो दोस्तों क्या होता है कि थर्सडे को आईवी जो है हम कंसीडर नहीं करते उस स्कोर के अंदर। तो कुछ दर्शकों ने मुझसे पूछा कि आप एनएसई का डेटा इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप, आप किसी ब्रोकर का इस्तेमाल क्यों नहीं करते डेटा, या किसी थर्ड पार्टी का डेटा क्यों नहीं इस्तेमाल करते? तो उसका जवाब मैं पहले भी कम्युनिटी टैब के द्वारा दे चुका हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो रिलायबिलिटी है वो कम हो जाती है और कौन कैसे कैलकुलेट कर रहा है डेटा, ये मुझे बहुत बार मिसमैच देखने को मिला है। इनफैक्ट एक ब्रोकर जिसके डेटा जो है मैंने चेक किया था और वहाँ पे मैंने पाया कि आईवी के लिए वो ब्रोकर जो है वो फ्यूचर्स का प्राइस कंसिडर कर रहा है। फ्यूचर्स का प्राइस जो है दोस्तों, यहाँ पे हम स्पॉट प्राइस की बात करते हैं, लेकिन तो वो फ्यूचर्स का प्राइस यूज़ कर रहा है आईवी कैलकुलेट करने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है कि ऑप्शन चेन के अंदर हम जो भी स्ट्राइक प्राइस या जो भी कैलकुलेशंस की जाती हैं एनएसई के द्वारा जो भी डेटा दिया जाता है वो सबसे ज़्यादा रिलायबल होता है। हो सकता है वहाँ पे हमें कुछ मिनटों का डिले देखने को मिले, लेकिन वो ठीक है रादर के हम किसी गलत डेटा के ऊपर कोई गलत निर्णय लें और वहाँ पे हम अपना पैसा गवा बैठे। इसलिए मैं एनएसई के डेटा के ऊपर ही ज़्यादा रिलाई करता हूँ। मैं ब्रोकर के डेटा पे या किसी और थर्ड पार्टी के डेटा पे, मैं ये नहीं कह रहा हूँ उनका डेटा हमेशा गलत होता है या बिल्कुल गलत है, मैंने ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहा, लेकिन हर किसी का कैलकुलेट करने का अपना तरीका होता है। मैं अगर मान लीजिए फ्यूचर प्राइस पे कैलकुलेट कर रहा हूँ, डेटा गलत नहीं है, लेकिन मेरे किस काम का है, मतलब मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे नहीं चाहिए फ्यूचर्स का आईवी, तो मुझे जो डेटा चाहिए वो आईवी का डेटा जो है एनएसई की साइट पे अवेलेबल है, इसलिए मैंने वहाँ से इस्तेमाल किया। और फ्यूचर्स के हिसाब से अगर कोई कैलकुलेट कर रहा है तो वो डेटा गलत नहीं है, लेकिन वो हमारे सेटअप के अंदर या इंडिकेटर के ऊपर जो है बिल्कुल जिसको कह लीजिए कि सही नहीं बैठेगा। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ दर्शकों ने रिक्वेस्ट की कि आप ओसीआई के अंदर जो भी चेंज करते हैं या उसके अंदर जो भी बदलाव करते हैं उसके बारे में हमें बताते रहिए। तो दोस्तों क्या होता है कि मैं बता तो देता हूँ कम्युनिटी टैब के द्वारा, लेकिन इसके अलावा दोस्तों हमने अपनी वेबसाइट के ऊपर जो है एक पेज मैंने वहाँ पे क्रिएट किया है चेंज लॉग का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी बदलाव होते हैं लॉजिक के अंदर या जो भी बदलाव होते हैं रूल्स के अंदर, वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों मैं पहले ही कह चुका हूँ कि अभी हम इस इंडिकेटर के बारे में और ज़्यादा सीख रहे हैं, तो यहाँ पे जो भी डेटा जैसे आता रहता है उसके बेसिस के ऊपर हम यहाँ पे इसके अंदर कुछ बदलाव करते रहते हैं। बट ऑलमोस्ट ज़्यादातर रूल्स जो हैं मेरे ख्याल से अब तक हम उनको कई बार टेस्ट कर चुके हैं, तो वो अब तक बिल्कुल ठीक साबित हो रहे हैं। लेकिन छोटी मोटी जो मार्केट की वॉलेटिलिटी के हिसाब से, मार्केट के अंदर कौन एक्टिव है, उन सब के हिसाब से छोटे मोटे बदलाव आने वाले समय में चलते रहेंगे। तो उनके बारे में मैं यहाँ पे चेंज लॉग का जो पेज है उसके ऊपर आपको अपडेट करता रहूँगा। दोस्तों इसके अलावा जो है एक और सवाल पूछा गया वहाँ पे कि वीकेंड के ऊपर कई बार वो डेटा जो है अवेलेबल नहीं होता। तो दोस्तों पिछले हफ्ते भी आपने देखा होगा कि वीकेंड के ऊपर साइट जो है वो डाउन थी। तो प्रॉब्लम क्या है दोस्तों कि जब से मैंने Option Chain Indicator डाला है अपनी साइट के ऊपर, यहाँ पे हैकिंग अटेम्प्ट्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं और यहाँ पे काफ़ी लोग जो हैं यहाँ पे साइट को हैक करने की कोशिश कर रहे हैं। तो पिछले हफ्ते मैं साइट को अपडेट कर रहा था, इसकी सिक्योरिटी को आ, जो है स्ट्रेंथन किया जा रहा था, तो इसलिए वीकेंड के ऊपर मेंटेनेंस एक्टिविटी कई बार चलती रहती है, तो हो सकता है कि वीकेंड के ऊपर आपको कई बार डेटा अवेलेबल ना हो।
और इसके अलावा कुछ कमेंट्स मुझे देखने को मिले कि हम एक्सेस नहीं कर पा रहे। कुछ लोगों को लग रहा है कि ये इंडिकेटर डाउनलोड करना है। भाई उसके लिए मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ ये इंडिकेटर एक्सेस कैसे करना है, यहाँ पे इसको कैसे आप जो है इसके बारे में सारे अपडेट्स ले सकते हैं, वो सब बातें मैंने अपने पिछले वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर की हुई हैं। आप एक बार ये वाला वीडियो देख लीजिए। इस वीडियो को मैंने यहाँ पे पिन कर दिया है ताकि आपको देखने में आसानी हो। तो आपके जो बेसिक सवाल हैं, कैसे एक्सेस करना है, कौन कर सकता है, तो उन सब की जानकारी मैंने यहाँ पे आपके साथ शेयर की हुई है। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपके जो भी सवाल थे Option Chain Indicator से संबंधित, उन सभी के जवाब मैंने आज के वीडियो में देने की कोशिश करी और उम्मीद है कि अब आपको कोई भी शंका, डाउट या मन में कोई भी संशय नहीं होगा इस इंडिकेटर से संबंधित। और जो भी अपडेट्स हैं वो आने वाले समय में मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। आप जो हमारी वेबसाइट है उसके ऊपर चेंज लॉग के ऊपर आप नज़र रखिए, कम्युनिटी टैब के ऊपर भी मैं अपडेट करता रहता हूँ। तो आपको जो भी डाउट हो आप पूछ सकते हैं या जो भी आपके डाउट्स हैं उम्मीद है कि इन दोनों वीडियोस में कवर हो गए होंगे। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन है, उससे मुझे पता लगता रहता है कि आपको कौन से वीडियोस देखने पसंद है, कौन से वीडियोस आपको पसंद नहीं आते। इस वीडियो का जो है अगर आपको लॉजिक समझ में आया या आपको लगा कि आपने कुछ नया सीखा है इस वीडियो के द्वारा, तो इस चैनल को ज़रूर Subscribe करिए। Subscribe के ऑप्शन इस समय आपकी स्क्रीन पे विजिबल है। आप नीचे दिखाए गए लाल रंग के Subscribe बटन को भी दबा सकते हैं, उसके साथ दिखाए गए बेल नोटिफिकेशन को क्लिक करना मत भूलेगा, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन तुरंत आपको अपनी ऐप या ईमेल के ऊपर मिल जाए। दोस्तों इस वीडियो का एक डिस्क्लेमर भी है जो कि मैंने आपकी स्क्रीन के ऊपर अब आप देख सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो मैंने सिर्फ एक एजुकेशन, Learning और इन्फॉर्मेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया था। यहाँ पे मेरी आपको कोई सजेशन, सलाह या राय नहीं है कि आप किसी भी स्टॉक इंडेक्स में बाय, सेल या होल्ड की कोई भी पोजीशन बनाएं। किसी भी निवेश या ट्रेड से पहले अपने फाइनेंशियल प्लानर या इन्वेस्टमेंट एडवाइजर की सलाह ज़रूर ले लें। केवल उन्हीं की सलाह के ऊपर ही किसी तरह के निवेश या ट्रेड का निर्णय लें। और ये बात जो है दोस्तों ओसीआई इंडिकेटर के लिए भी लागू होती है। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ये ट्रेडिंग इंडिकेटर नहीं है, ये केवल आपको मार्केट की स्ट्रेंथ या वीकनेस बताता है कि इस समय मार्केट में कौन स्ट्रांग है, कौन वीक है। तो उम्मीद है कि आपने डिस्क्लेमर पूरा पढ़ लिया होगा और कोई भी निर्णय लें स्टॉक मार्केट में निवेश या ट्रेड का, वो आपका अपना निर्णय होना चाहिए या आपके फाइनेंशियल एडवाइज़र के हिसाब से जो भी वो आपको सजेस्ट करें, जो भी वो आपको राय दें, उसके बेसिस के ऊपर आप स्टॉक मार्केट में बाय, सेल या होल्ड की पोजीशन बना सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, एक नई सीख के साथ, एक नई Learning के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें।